दोस्तों वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स और कर्मचारियों के लिए मैं बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ। मैं बहुत डिटेल में ये वीडियो होने वाला है, बट इस वीडियो से आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, बहुत सारी आपके डाउट्स क्लियर होने वाले हैं, तो इसलिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा, साथ ही साथ आप हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को भी प्रेस करिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारे वीडियोस को कंटिन्यू आगे इसी तरीके से वॉच कर पाएंगे। बेसिकली आप सभी को पता है, मैं आपको एक टेबल दिखाने वाला हूं जिसमें कर्मचारी, इसमें पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए बड़ी अपडेट है। तो आपको सीधा लेके चलते हैं आपको स्क्रीन पर, जिसमें आपको टेबल दिखाई दे रही होगी। तो आप ये देख सकते हैं, ये वो आप सबसे पहली बात पेंशनर्स पोर्टल है और पेंशनर्स के लिए ये ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि DOPT department of pension and pension welfare की तरफ से जारी की जाती है वेबसाइट, जो कि जो कि जो पेंशन कार्मिक मंत्रालय का जो लोक शिकायत और पेंशन विभाग है उसकी तरफ से ये नोटिफ जो है कैलकुलेटर या बोल सकते हैं टेबल पूरी जारी की जाती है। चलिए आपको बताते हैं बेसिकली इसमें पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स की बेसिक पेंशन, फैमिली पेंशन, इसके अलावा अगर वो अपनी पेंशन या फैमिली पेंशन को कम्यूट करना चाहते हैं जो कि मैक्सिमम 40% होती है, तो कम्यूट करने के बाद में आपको कितनी पेंशन या फैमिली पेंशन मिलेगी वो भी हम आपको डिटेल में बताएंगे। साथ ही साथ आपकी पेंशन कितनी होगी, सही पेंशन कितनी होगी, आपकी सही फैमिली पेंशन कितनी होगी, आपकी इन्हांस्ड या बढ़ोतरी बढ़ी हुई पेंशन कितनी होगी, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में बताएंगे। बहुत थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग हो सकता है क्योंकि प्रीवियस में भी हमने वीडियोस ऐसे बनाए हैं जिसमें पेंशनर्स की बेसिक पेंशन, फैमिली पेंशनर्स की basic family pension, commuted pension जिसमें आपको बताई गई है कितना आप विड्रॉ कर सकते हैं, तो आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा है। तो आगे इसी क्रम में मैं जो आज लेके आया हूँ पेंशनर्स और पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स की बेसिक पेंशन और फैमिली पेंशन, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इसमें इनपुट डालेंगे, सारी चीज़ें अपनी जो है पर्सनल इन्फॉर्मेशन इसमें फिल करेंगे, जिसके बाद ये है इसमें सारी चीज़ें आगे निकल कर आएंगी और आप अब जो है आपकी basic pension, normal family pension, enhanced family pension और कम्यूटेड पेंशन आप अपनी देख पाएंगे। और अगर आपको अपनी खुद की भी बेसिक पेंशन या फैमिली पेंशन या फिर आप कम्यूटेड पेंशन देखना चाहते हैं या फिर आपके किसी और के लिए है जो है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप सीधा जो है वहाँ पर जा कर के आप अपनी सारी चीज़ें अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करके वहाँ से देख सकते हैं। चलिए आपको पहले इनपुट देख सकते हैं। तो सबसे पहले टाइप ऑफ रिटायरमेंट आएगा, तो इसमें जो है आपको दो ऑप्शन दिखेंगे। पहला जो है सुपर एनुएशन का है, यानी नॉर्मल आप अगर रिटायरमेंट हुए साठ साल में सर्विस करने के बाद में। दूसरा ऑप्शन आपको मिलेगा वो आपका जो होगा वॉलेंटरी, यानी कि आपने अगर वीआरएस लिया है वो है, तो आपने जो भी लिया है वो आप वहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। पहला जो है मैंने यहाँ पर आपको समझाने के लिए, आपको ब्रीफ करने के लिए टाइप्स ऑफ रिटायरमेंट में सुपर एनुएशन लिखा है।
आगे आप देख सकते हैं दूसरे नंबर का जो पॉइंट है वो है डेट ऑफ बर्थ। आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ होगी वो आप वहाँ पर फिल कर देंगे। मैंने यहाँ पर एक आपको समझाने के लिए एक उदाहरण के तौर पर एक एक उन्नीस सौ पचहत्तर ले लिया है। आप अपनी जो भी डेट ऑफ बर्थ होगी वहाँ पर आप वो फिल कर देंगे। दूसरा लेके चलते हैं डेट ऑफ रिटायरमेंट। अब तीसरा ब्लैंक आप देख सकते हैं, इसमें मैं डेट ऑफ रिटायरमेंट एक्सपेक्टेशन के हिसाब से यहाँ पर दिखा हुआ है। आप देख सकते हैं इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौंतीस है। आगे फ्यूचर में जब भी रिटायरमेंट होगा वो हम देखने वाले हैं, या रिटायरमेंट हो चुके हैं तो वो भी हम यहाँ पे देख सकते हैं सारी चीज़ें। तो आपकी डेट ऑफ रिटायरमेंट जो भी रहने वाली है वो आप यहाँ पे देख पाएंगे। या फिर जो है इसके अलावा ये बोल सकते हैं कि आप, आपको कितने रिटायरमेंट हो चुके हैं, तो या दोनों चीज़ों में से जो भी आपकी डेट ऑफ रिटायरमेंट होगी वो भी आप देख सकते हैं। जो सर्विंग एम्प्लॉयज़ हैं वो भी, उनको भी अपनी डेट ऑफ रिटायरमेंट पता होती है, तो वो उससे यहाँ पे चेक कर पाएंगे। अगला आप देख सकते हैं टोटल क्वालिफाइंग सर्विस कितनी है। अगर आप रिटायरमेंट हो चुके हैं या पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर्स हैं तो आपको अपनी जो है क्वालिफाइंग सर्विस पता होगी। मैक्सिमम जो है तीस साल बत्तीस साल जो भी होती है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। अगला इंपॉर्टेंट है, इसमें आप पॉइंट देख सकते हैं, वो बहुत ध्यान से देखिएगा आप। अगला जो इसमें पॉइंट है sum of last ten months emolument basic pay plus N P A, दोनों में से आप देख लीजिए कि यानी कि लास्ट के जो दस मंथ्स हैं उसमें आपको कितने इमोलूमेंट्स मिला है जो कि बेसिक पे प्लस एन पी ए को मिलाकर बनता है। तो मैंने यहाँ पर एक्सपेक्टेड पाँच लाख रुपए ले लिए हैं, जो कि दस मंथ का एक मैंने मोटा मोटा रफली यहाँ पे पाँच लाख रुपए ले लिए हैं। आप अपना जो भी बेसिक पे और एन पी ए हो वो आप यहाँ पर फिलअप कर लीजिए, जो कि आपका रियल रियल होगा डेटा। अगला आप देख सकते हैं कि last sum of last month emoluments basic plus N P A in rupees, यानी कि आप लास्ट का जो मंथ्स हैं इमोलूमेंट्स का मैंने यहाँ पर एक्सपेक्टेड जो है एक रफली फिफ्टी फाइव थाउजेंड ले लिए हैं। इसके बाद में सारी इन्फॉर्मेशन फिल हो गई है। अभी सारी इन्फॉर्मेशन जो टाइप ऑफ रिटायरमेंट थी, डेट ऑफ बर्थ थी, डेट ऑफ रिटायरमेंट थी, टोटल क्वालिफाइंग सर्विस थी, sum of last ten month emoluments थी जिसमें बेसिक प्लस एनपीए को काउंट किया गया था। लास्ट में आप देख सकते हैं sum of last month emoluments थी जिसमें भी बेसिक पे प्लस एनपीए को काउंट करने के बाद में आपकी लास्ट मंथ की जो इमोलूमेंट्स है मैंने फिफ्टी फाइव थाउजेंड किए। अगला आप जहाँ पर जो है क्लिक है टू कैलकुलेट पेंशन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो है आउटपुट जो भी होगा वो निकल कर आएगा। आप अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करेंगे। ये मैंने आपको एक समझाने के लिए फॉर एग्जांपल के तौर पर सारी चीज़ें ली हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी बेसिक पेंशन होगी रुपीज़ में सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये। आप देख सकते हैं जो भी आपने जो इन्फॉर्मेशन फिल की है उसके बेसिस पर आपकी जो पेंशन होगी वो सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये होगी। आपको जो होगा वो आगे उसी हिसाब से देखा जाएगा। अगला आप देख सकते हैं नॉर्मल फैमिली पेंशन है वो सोलह हज़ार पाँच सौ आप रुपये होगी। और अगर बात करें इन्हांस्ड फैमिली पेंशन की, यानी बढ़ी हुई दर पर जो फैमिली पेंशन है तो सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये होगी। ये हमने आपको बताया। आप अगर चाहें तो आप अपनी भी देख सकते हैं। अब नेक्स्ट ले लेके चलते हैं कि कम्यूटेड वैल्यू कितनी हो सकती है। अगर अपनी पेंशन को आप कम्यूट कराना चाहते हैं तो आपकी कितनी पेंशन कम्यूट हो सकती है, वो भी यहाँ पर आप देख पाएंगे। तो आपको मैक्सिमम मैंने पहले भी बताया, अपने प्रीवियस वीडियोस में भी बताया कि जो है आप मैक्सिमम फोर्टी परसेंट तक अपनी पेंशन को कम्यूट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं percentage of pension to be commuted, तो मैंने फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट लिया है। आप अपना ले सकते हैं जिस भी हिसाब से यार लेना चाहें, या सिर्फ एक देखना भी चाहें कि कितना आपको कम्यूट करने पर पेंशन मिलेगी, तो वो भी सारी चीज़ें यहाँ पर हमने देख ली हैं। तो आप देख सकते हैं percentage of pension to be commuted मैंने twenty five thousand twenty five percent कर दी है। इसके बाद आपको जो ब्लू कलर का एक आप देख सकते हैं यहाँ पर दिख रहा है, इसमें आप क्लिक करेंगे जिस पर लिखा हुआ है click here to calculate amount of pension commuted. इस पर क्लिक करने के बाद आउटपुट आपका जो निकल कर आएगा आप देख सकते हैं अमाउंट ऑफ पेंशन कम्यूटेड। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर जो है छः लाख छिहत्तर हज़ार रुपये और छः छः लाख छिहत्तर हज़ार छः रुपये निकल कर आई है आपकी पेंशन जो भी कम्यूट होने के बाद में। अगर आप पच्चीस परसेंट आपकी कम्यूट करते हैं और अगर जो कम्यूट करने के बाद में जो आपकी मंथली पेंशन बनेगी कम्यूटेशन के बाद में, कम होने के बाद में, वो बीस हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये होगी। तो ये हमने सारी इन्फॉर्मेशन इसमें फिलअप की और फिलअप करने के बाद में आपकी कम्यूटेड पेंशन छः लाख छिहत्तर हज़ार रुपये आई और बीस हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये हुई। बेसिकली ये सारी इन्फॉर्मेशन जो मैंने बताई है वो आपको जो है दो हज़ार सोलह के बाद में जो पेंशनर्स रिटायरमेंट हुए उन सभी के लिए है। और अगर आप चाहते हैं कि बाकी जो पेंशनर्स हैं यानी 2005 के बाद और जो फोर्थ पे कमीशन, फिफ्थ के कमीशन, सिक्स पे कमीशन में जो एम्प्लॉयज़ और पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स रिटायरमेंट हुए हैं वो या उनको जो पेंशन मिल रही है, अगर उनको जो इन्फॉर्मेशन जानी है तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट बॉक्स में यस लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। तभी हम आपके लिए और भी वीडियोस, मैंने प्रीवियस में भी ऐसे वीडियोस बनाए हैं, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी रहा है उन सब वीडियोस का। और इसीलिए इन वीडियोस में थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा लगती है, बहुत ज़्यादा टाइम जाता है, तो आप इन वीडियोस को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए। और अगर आप भी अपना जो है सारी चीज़ें देखना चाहते हैं, चाहे आपकी बेसिक पेंशन हो, फैमिली पेंशन हो या कम्यूटेड पेंशन हो, तो आप जो है डिस्क्रिप्शन।